प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, know your fate.
Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का astro तक में। मैं हूं राखी मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं सूर्य के राशि परिवर्तन के बारे में, सूर्य के गोचर के बारे में। सूर्य 14 जनवरी को रात्रि आठ बज के तीस मिनट पर राशि परिवर्तन करेंगे। वो धनु राशि से निकल के मकर राशि यानी कि अपने पुत्र शनिदेव की राशि में प्रवेश करेंगे। और इस परिवर्तन का, सूर्य के इस परिवर्तन का कुछ राशियों पे बहुत ही अच्छा और शुभ प्रभाव पड़ेगा। आइए जानते हैं कि किन-किन राशियों पर ये शुभ प्रभाव डालेंगे। सूर्य का ये गोचर किन राशियों पर शुभ प्रभाव लेकर के आ रहा है। सूर्य का ये गोचर बहुत ही अच्छा और शुभ प्रभाव लेकर के आ रहा है। आइए जानते हैं कौन सी हैं ये पांच राशियां जिनके ऊपर सूर्य का ये गोचर का प्रभाव बहुत ही शुभ रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लिए ये जो गोचर होगा उनके टेंथ हाउस में होगा, यानी कि कर्म भाव में होगा, जहां पर शनिदेव पहले से ही मौजूद हैं, जो 17 जनवरी को राशि परिवर्तन करके प्रवेश करेंगे कुंभ राशि में। इस समय में आपके लिए जॉब और बिजनेस के लिए काफ़ी शुभ समय रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति में पहले से सुधार आएगा। आपके सहयोगियों का भी आपको साथ मिलेगा और आप अपने करियर में पहले से बेहतर कर पाएंगे। वहीं जो आपके लाइफ में कुछ भ्रम की स्थिति, कंफ्यूजन था आपकी लाइफ में कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, जो क-, एक कंफ्यूजिंग स्थिति बनी हुई थी आपकी लाइफ में, वो भी आपकी दूर होंगी और आप अपने काम में आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी और आपकी तरक्की के नए मार्ग भी प्रशस्त होंगे। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि के बारे में कि वृषभ राशि के जातकों के लिए सूर्य का ये गोचर, सूर्य का गोचर मकर राशि में क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। यह जो गोचर है आपके नाइन्थ हाउस में होगा, आपके भाग्य भाव में होगा, यानी कि आपकी किस्मत, आपका भाग्य आपका साथ देगा। इस समय पे आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, आप पहले से बेहतर कर पाएंगे और आप अपनी चीज़ों को बहुत ही बैलेंस कर पाएंगे, अपने काम को बैलेंस कर पाएंगे और जो मेहनत आपने आज तक की है उसमें आपको बेहतर रिजल्ट भी मिलेंगे। आप जिन जिन चीज़ों को करना चाहते थे, जो आपकी रुकी हुई थी, वो भी आप बेहतर करेंगे। लेकिन इस समय में आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखने की भी ज़रूरत है। थोड़ा आप अनुशासित यानी कि डिसिप्लिन रहेंगे तो यह समय आपके लिए और भी बेहतर रिजल्ट लेकर के आ सकता है। तो सूर्य का ये गोचर मकर राशि में आपके भाग्य भाव में आपके लिए काफ़ी खुशखबरियाँ लेकर के आएगा। बस अपनी सेहत और आप डिसिप्लिन रहिए, जैसे सूर्य डिसिप्लिन रहता है।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
ऐसे ही आपको भी डिसिप्लिन में रहना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करेंगे मकर राशि के बारे में कि मकर राशि के लिए यह गोचर कैसा रहेगा, क्योंकि यह उनके अपने ही भाव में मकर राशि में ही सूर्य का गोचर होगा। तो इस समय में जब आपके लग्न में सूर्यदेव प्रवेश करेंगे तो यह आपके जीवन में कई सकारात्मक प्रभाव लेकर के आएंगे। आपकी जो पुरानी परेशानियां हैं, आपकी लंबे समय से चली आ रही जो बीमारी हैं, जो काफ़ी लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी, आपका स्वास्थ्य पहले से बेहतर होगा, अच्छा रहेगा और आपको राहत मिलेगी अपने हेल्थ इशू से। इसके साथ ही आपके तरक्की के नए मार्ग भी खुलेंगे, नए मार्ग प्रशस्त होंगे और वहीं आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। आपकी तरक्की के नए मार्ग प्रशस्त होंगे और आप बेहतर काम करके दिखा पाएंगे और अपने जीवन को एक नई दिशा भी दे पाएंगे। अब हम बात करेंगे धनु राशि के बारे में कि धनु राशि के लिए ये जो गोचर है क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। तो धनु राशि के लिए ये गोचर उनके दूसरे भाव में यानी कि वाणी के भाव में, धन के भाव में हो रहा है। तो इस समय पे आपको रुका हुआ धन, जो लंबे समय से आप जिस पैसे का इंतज़ार कर रहे थे, उसके मिलने की भी संभावना है। इसके साथ ही अगर आपने कोई निवेश किया हुआ था जो आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, उससे अच्छा फाइनेंशियल गेन्स होगा, तो वो भी आपको बेहतर रिजल्ट भी मिलेंगे इस समय पे। तो आपको नए, आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो पहले से मजबूत होगी, अच्छी होगी और आपने जो इन्वेस्टमेंट किए थे, जिनसे आपने उम्मीदें छोड़ दी थी, वो भी आपके लिए बेहतर करेंगी। अब हम बात करेंगे मीन राशि के बारे में कि मीन राशि के लिए ये गोचर क्या रिजल्ट्स लेकर के आ रहा है। इस समय पे मीन राशि के लिए सूर्य का गोचर उनके लाभ भाव में होगा, आपकी इच्छाओं के भाव में होगा। तो इस समय आपके लिए यह गोचर अच्छे रिजल्ट लेकर के आ रहा है। आपकी इच्छाएं भी पूर्ण होंगी। आपकी अगर प्रमोशंस ड्यू थी तो उसके भी पूरे होने की पूरी पूरी संभावना है। आपको धन कमाने के नए नए मार्ग आपके लिए प्रशस्त होंगे और आपकी जो कोशिशें थी लंबे समय से कि आप कुछ, आपको नए ऑप्शंस मिलें जिससे आपकी इनकम, जो सोर्स ऑफ इनकम है वो पहले से बेहतर हो सके, तो वो भी आपकी पूरी होंगी। अगर इस समय पे आप शेयर ऐसा लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, यह आपको बेहतर रिजल्ट देगा, अच्छी इनकम के चांसेस हैं। लेकिन सोच समझ के ही इन्वेस्टमेंट करिएगा, ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में, आवेश में कोई गलत इन्वेस्टमेंट कर दें। चांसेस पूरे हैं कि आपको शेयर बाज़ार और लाभ भी हो सकता है। तो ये पांच राशि वाले जातक ये आने वाले समय को जो सूर्य का गोचर है बहुत ही बेहतर रिजल्ट्स लेकर के आ रहा है। ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए astro Tak. Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।